नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और आप सभी को आज के दिन की यानी कि 2 अक्टूबर 2024 की गांधी जयंती की और शास्त्री जी के जन्मदिन की लाख लाख बधाइयाँ। अब शुरू करते हैं आज का दिन, तो देखते हैं आज का दिन मेष राशि वालों के लिए कैसा जाने वाला है। चलिए बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी से भरा हो सकता है। आज का दिन आपके लिए कुछ नए अवसर, नई अपॉर्चुनिटीज लेकर आ सकता है। आज के दिन अपने मन को साधने की कोशिश करिए, अध्यात्म की तरफ या योगा या कुछ भी मेडिटेशन या एक्सरसाइज की तरफ अपना रुझान या झुकाव करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपके दिमाग में एक साथ एक पॉइंट ऑफ टाइम में इतने सारे थॉट्स चल रहे हैं। तो अगर आप सबको अलाइनमेंट के दायरे में लाना चाहते हैं तो आज के दिन ज़रूरी है कि आपको अपने दिमाग पर ध्यान देने की ज़रूरत है, आपको अपने दिमाग को साधने की ज़रूरत है, क्योंकि आप इतना मेंटल प्रेशर आज के दिन अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। क्योंकि आपकी प्लानिंग तो सही होती है, लेकिन जब उस पर एग्जीक्यूशन की बात करते हैं तो आपके डिफरेंट थॉट प्रोसेस उसमें ब्लॉकेज लगाते हैं। तो ज़रूरी है कि आज के दिन आप अपने दिमाग को शांत करने की कोशिश करें। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी। कामकाज में आज के दिन आपको कुछ नया अवसर भी मिल सकता है जिसको ज़रूरत है आपको सही तरीके से एक्सप्लोर करने की। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन सामान्यतः जाएगा, कुछ खास नयापन देखने को नहीं मिलेगा। लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव साझा होता हुआ नजर आएगा, कोई निष्कर्ष निकलेगा या नेगोशिएट करने की परिस्थिति आपके सामने आएगी। साथ ही साथ आज के दिन आपकी नवीनतम कोई विचारधारा आज के दिन जन्म लेगी जो आपके जीवन को, आपके लाइफस्टाइल को कुछ ना कुछ अपलिफ्ट करके जा सकती है। बात करते हैं mithun राशि वालों के लिए। mithun राशि वालों, you are doing absolutely fine. कहीं से कोई टेंशन या आज के दिन आपको कोई रेस्टलेसनेस नहीं होगी। हालांकि आप भी बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करते हुए देखे जाते हैं, लेकिन आज के दिन आप शांतिप्रिय तरीके से इसको बिता पाएंगे, क्योंकि आपके दिमाग में अब कहीं ना कहीं कुछ और प्लानिंग चल रही है, कहीं ना कहीं आपके दिमाग में कुछ ग्राउंडेडनेस आई है, थोड़ी सी स्टेबिलिटी आई है, थोड़ा सा आपने अपने आप को शांत रखने की कोशिश, या मैं कहूँ कि एक शांत रखने की प्रवृत्ति आपके अंदर एक जागृत हुई है, तो वो एक काबिल तारीफ़, काफ़ी अच्छा एक डेवलपमेंट है। इसी तरह से अगर आप चलते चले तो आपको प्रोफेशनली भी कुछ ना कुछ अच्छी चीज़ें या सिचुएशंस देखने को मिलेंगी। परिवार की तरफ से कुछ नई सिचुएशन आ सकती है, कुछ नई अच्छी गेट टुगेदर की एक न्यूज़ आपके पास आ सकती है जो आपको और ज़्यादा रेजुमिनेट करके जा सकती है। परिवार के साथ बिताया गया क्वालिटी टाइम आपको आगे आने वाली चुनौतियों को फेस करने का या सामना करने का कोई ना कोई आत्मबल या कोई जरिया देकर ज़रूर जाएगा। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। सिचुएशंस कर्क राशि वालों आपके लिए बिल्कुल ठीक हैं, बिल्कुल नॉर्मल हैं। परिस्थितियां आपके लिए जो विषम थी अब आपने उसको सब नेगेटिव तरीके से, नेगेटिव जो परिस्थितियां थी उसको पॉजिटिव तरीके से आपने अपने फेवर में ढाल लिया है। नेगेटिविटी या नेगेटिव लोगों से अब आप सीख गए हैं कि कैसे अपने आप को दूर रखना है। परिस्थितियों को इग्नोर करना भी अब आपको आ गया है। कहने का मतलब ये है कि now you know how to say no, तो वो परिस्थिति आपके लिए काफ़ी काबिल तारीफ है।
कार्यक्षेत्र में भी आपके लिए अच्छी परिस्थिति बन रही है। कम्युनिकेशन को आज के दिन क्लियर रखना है, मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो, इसलिए आपके शब्दों का प्रयोग या शब्दों का चयन आज के दिन टैक्टफुल होना चाहिए। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिचुएशंस आपके लिए सिंह राशि वालों बिल्कुल ठीक है। प्रॉपर्टी मैटर्स में आज के दिन आप निवेश करने की सोच रहे हैं तो थोड़ा सा आपको जागरूक रहने की ज़रूरत है या बेहतर तरीके से ऑप्शंस को एक्सप्लोर करेंगे। साथ ही साथ आज के दिन आपको कोई एक बेहतरीन राय, सूचना, निर्देश या संकेत किसी ऐसे व्यक्ति विशेष की तरफ से आ सकता है जो आपका मेंटोर हो या आपसे उम्र में बड़ा हो। अगर उसके दिए हुए आप किसी भी राय को या हिदायत को अपने जीवन में लागू करते हैं तो आपके लिए पॉजिटिविटी इंडिकेटिव है। परिवार के साथ समय बिताइए जिससे कि आप अपने जीवन में चल रहा जो छोटा मोटा स्ट्रेस है इसको भी आप बैलेंस आउट कर सकें। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, you doing absolutely fine, लेकिन आज के दिन आपको इंट्रोस्पेक्ट करने की ज़रूरत है सिर्फ सिर्फ और सिर्फ अपने फाइनेंशियल एंगल को। आज के दिन निवेश करने के लिए अगर आप सोच रहे हैं और अपने ऑप्शंस एक्सप्लोर कर रहे हैं तो सोच के समझ के बेस्ट ऑप्शन को आपको अख्तियार करना चाहिए। इसके लिए कोई जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। किसी व्यक्ति विशेष से आपको राय सलाह मशवरा करना चाहिए। साथ ही साथ आज के दिन आप अपने जीवन में भी कुछ ना कुछ नवीनतम परिस्थितियों को लागू कर पाएंगे। लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव आपके लिए कोई ना कोई विषम परिस्थिति क्रिएट कर सकता है अगर आपने सोल्यूशन तक पहुंचने में जल्दबाजी करी। आपके निर्णय के साथ पूरा परिवार रहे, आपके निर्णय को पूरा परिवार रिस्पेक्ट करे, इसलिए इस मैटर में अगर कोई परिवार का कोई कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन चल रही है तो सोच के समझ के अपना वर्डिक्ट या अपनी विचारधारा को आप व्यक्त करें। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। आपके लिए तुला राशि वालों सिचुएशंस बिल्कुल पॉजिटिव हैं, कहीं से कोई भी नेगेटिव परिस्थिति नहीं है। कार्य क्षेत्र में सामान्यता परिस्थिति रहेगी, जैसा चल रहा है वैसा चलता रहेगा। जो लोग नौकरी चेंज करने के लिए इच्छुक हैं, नौकरी चेंज करने के बारे में सोच रहे थे, कुछ नया अपॉइंटमेंट है, कहीं कहीं कुछ जाना है, किसी से मिलने जाना है, कुछ इंटरव्यू शेड्यूल है, तो आपके लिए परिस्थितियां बिल्कुल अनुकूल हैं। जिस तरह से चल रहे हैं, जैसी परिस्थिति को लेकर चल रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है। अनुकूलतम परिस्थिति की तरफ आप अग्रसर हो गए हैं। आपको इस समय सिर्फ सिर्फ और सिर्फ इष्ट कृपा या गुरु कृपा या मात्र पितृ की कृपा की ज़रूरत है। बड़ों का आशीर्वाद लेकर दिन की शुरुआत करें, आप देखेंगे कि गतिशील तरीके से आपकी चीज़ें ऑटोमेटिकली चलनी शुरू हो जाएंगी। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए सहूलियत से भरा हो सकता है। कंफर्ट जोन में आप ज़रूरत से ज़्यादा अपने आप को ना जाने दें। आपके लिए रिलैक्स करना ज़रूरी है, लेकिन अगर आप एक्स्ट्रा कंफर्ट जोन में चले जाएंगे तो फिर आप चीज़ों में ढिलाई बरतने लगेंगे। तो वहाँ पर आपको एक इफेक्टिव बैलेंस या मैं ये कहूँ वर्क लाइफ बैलेंस बनाने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आज के दिन आप उन सभी तथ्यों को रिव्यू कर सकते हैं जो इतने समय से फाइनेंशियल एस्पेक्ट को लेकर चल रहे थे और कहीं ना कहीं उनमें कहीं कमी हो रही थी। What I wanted to say कि अगर आपके जीवन में कोई टेंशन चल रही थी जिसको आप एड्रेस नहीं कर पा रहे थे, चाहे वो फाइनेंशियल मैटर्स को लेकर हो, चाहे वो इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से लेकर हो, चाहे वो किसी कॉन्फ्लिक्ट को लेकर हो, तो अब आप अपने ऑप्शंस को ठंडे दिमाग के साथ वे कर सकते हैं और अब आपके पास बहुत ही बेहतरीन सोल्यूशन भी आपको देखने को मिलेगा।
बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, you doing absolutely fine. कुछ खास आज के दिन आपको देखने को नहीं मिलेगा। थोड़ा सा ओवर एग्जॉस्टेड आपका दिन रह सकता है। सेकंड हाफ के दौरान थोड़ा सा टायरिंग आप फील कर सकते हैं, लेकिन it is just a phase. I would say कि जिस तरह से आप अपने जीवन में आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, पॉजिटिविटी को आप लेकर आगे बढ़ रहे हैं, जो अग्रसर हैं आप इतने, या मैं कहूँगी आप इतने थॉटफुलनेस है आपके अंदर, इतनी मेच्योरिटी है, उसी तरह से आप चलते चलें। थोड़ा सा इसमें कन्विक्शन और लाने की ज़रूरत है, डिसिप्लिन अप्रोच को थोड़ा सा और आप अप कर दीजिए अपने जीवन में, देखेंगे कि आपकी सारी सिचुएशंस ऑटोमेटिकली बैलेंस आउट होने के कगार पर आ चुकी हैं। परिवार के किसी वृद्धतम सदस्य के स्वास्थ्य के प्रति थोड़ी सी आज के दिन आपको चिंता हो सकती है। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। भाई बहन की तरफ से मकर राशि वालों आज के दिन आपको कटु शब्द सुनने को मिल सकते हैं, लेकिन it is just a phase. इस पर आपको ना तो रिटेलिएट करना है, ना कि इस पे आपको कोई रिस्पॉन्स देना है। इसको अगर आप जितना इग्नोर कर सकते हैं इसको इग्नोर करें, क्योंकि आपके लिए आपका जवाब देना भारी पड़ सकता है, क्योंकि वो फिर बिटरनेस को और ज़्यादा बढ़ा सकता है। इसलिए आज के दिन चूज़ करिए साइलेंस, जो सबसे बेहतरीन आपका जवाब रह सकता है। और अपनी परिस्थितियों का आकलन या मूल्यांकन अपना करना चाहें तो आज के दिन आप अपने ऊपर ध्यान दें। बाहरी परिस्थिति या बाहर के लोग या घर परिवार वाले भी आपके बारे में अगर कुछ नेगेटिव कमेंट्स कर रहे हैं या कुछ ऐसी कटु शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं जो आपको on so many levels hurt कर सकता है, तो उसको इग्नोर करने की आज के दिन कोशिश करें। साथ ही साथ नवीनतम परिस्थिति जो आपके सामने कार्यक्षेत्र में सेटलमेंट के दायरे के रूप में आ रही है, उस पर अपनी फोकस अप्रोच बनाएं। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन स्थिरता का माना जा सकता है। आज का दिन आप अपने ऊपर काम कर सकते हैं, कार्य क्षेत्र में आप समर्पित रह सकते हैं। साथ ही साथ आज के दिन आपको आपके अपर बॉसेस का सपोर्ट मिलेगा। विचारधाराएं आपकी नई पनप सकती हैं, कुछ नया प्रबलतम तरीके से कॉन्फिडेंस लेवल में भी इजाफा हो सकता है। लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव अभी आपके लिए पॉजिटिविटी लेकर आएगा। फैसला अगर कोर्ट में चल रहा है तो आपके पक्ष में कुछ ना कुछ परिस्थिति निकल कर आएगी। जो लोग इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से कोई नई प्रीमाइसेस खरीद रहे थे, कोई कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से कोई शॉप या कुछ नए बिजनेस में है तो उसका एक्सपेंशन करने की सोच रहे थे, तो वो सारी परिस्थितियां अब आपके लिए आज के दिन कारगर या मैं कहूँ कि लाभदायक सिद्ध हो सकती हैं। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों आपके लिए सिचुएशंस बिल्कुल पॉजिटिव रहेंगी। अपने आप को आपको शांत रखने की कोशिश करनी चाहिए। जैसे सामान्यतः परिस्थिति चल रही है वैसे ही चलेगी, कुछ खास नेगेटिविटी आपको देखने को नहीं मिलेगी। साथ ही साथ आज के दिन आप अपने ऊपर काम करेंगे तो जीवन में चल रहा तो छोटा मोटा आप तनाव ले लेते हैं और कुछ ऐसी थॉट प्रोसेस हैं या कुछ ऐसी आपकी अनवांटेड थॉट्स हैं जिसको आप ले लेते हैं, जिसको लेकर आप पूरे दिन भर आपका वेस्ट हो जाता है, उस पर आपको थोड़ा सा आज के दिन नियंत्रण करना है। आज के दिन अपनी सोच को नियंत्रित रखें, अपने मन को विकसित करने के लिए अपने ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है, खास तौर से सेकेंड हाफ के दौरान। परिवार की अगर आपको विशेषकर माता या पिता के स्वास्थ्य के प्रति आप थोड़ा सा चिंतित रहते हैं तो वो परिस्थिति अब आपके लिए पॉजिटिव है, उनके स्वास्थ्य में आपको इजाफा होते हुए दिखाई देगा। कुल मिलाकर आपके लिए परिस्थितियां पॉजिटिव हो रही हैं, but you have to channelize your brain और माइंड। अपने आप को आज के दिन बेहतरी की तरफ आप ढाल सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।